Hello students, L N I P के BPEd MPEd के session twenty twenty two twenty three की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है। जैसा कि आपको पहले ही पता चल गया होगा, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर लिंक शेयर कर दिया था। जैसे ही काउंसलिंग का पोर्टल लाइव हो गया था तो आप लोगों ने देख लिया होगा, और ऐसा भी हो सकता है बहुत सारे लोगों ने फॉर्म फिल कर भी दिया हो। मेरे अलावा बहुत सारे दूसरे यूट्यूब चैनल भी हैं जिन लोगों ने वीडियोज अपलोड कर दी है, तो मुझे नहीं लगता कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है काउंसलिंग के फॉर्म फिल करने को लेकर के। वीडियो मैं थोड़ा लेट बना रहा हूँ, तो ये सिर्फ मेनली इन्फॉर्म करने के लिए कि भाई जिन लोगों को अभी भी नहीं पता चल रहा है उन लोगों को पता चल जाए। और प्रोसेस बड़ा सिंपल है। सबसे पहले हम स्केड्यूल देख लेते हैं। देखिए ये स्केड्यूल है, टेलीग्राम चैनल पर मैंने डाल दिया है। तो अट्ठाईस से यानी कल से काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है। लास्ट डेट क्या है, इकतीस अक्टूबर तक आपको फिल कर देना है up to eleven fifty five P M, वहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा आपको। और आपको सीट अलॉटमेंट लेटर कब मिलेगा, चार नवंबर को मिलेगा। फिर आपको एडमिशन लेने कब जाना है, तो पाँच से नौ नवंबर के बीच आपको एडमिशन लेने जाना है, अगर आपको अलॉटमेंट लेटर मिलता है तो। ठीक है, ये काउंसलिंग के बाद का प्रोसेस होगा। उसके बाद अगर आप अपग्रेडेशन चाहते हैं, आपकी चॉइस का सेंटर नहीं मिला, चॉइस का डिपार्टमेंट नहीं मिला, जो भी इशू है आपके साथ, तो फिर आप अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी पाँच से नौ के बीच ही होगा। और उसके बाद फिर सेकेंड फेज होगा। ठीक है, अगर सीटें बच जाती हैं तो सेकेंड फेज होगा, और हर साल होता है सेकेंड फेज। तो सेकेंड फेज की डेट्स देख सकते हैं आप लोग। पहले दस और ग्यारह नवंबर को पता चलेगा कि भाई कितनी सीटें बची हुई हैं, किस किस कैटेगरी में और कौन कौन से डिपार्टमेंट में। ठीक है, फिर चॉइस फिलिंग डेट्स उसकी आ जाएगी, यानी कि सेकंड काउंसलिंग का जो फेज होगा वो ग्यारह से तेरह नवंबर के बीच चलने वाला है। उस समय आपके फॉर्म आएंगे सेकंड फेज के, जिनका फर्स्ट फेज में नहीं हो पाया है तो सेकंड फेज में वो दोबारा से उनको अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, और कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं देनी पड़ेगी आपको, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का अमाउंट देना है, तो ये वन टाइम है सिर्फ। ठीक है, फिर अलॉटमेंट लेटर सेवनटीन्थ को आएगा सेकंड फेज वालों का, और फिर उसके बाद इन लोगों को एडमिशन लेने कब जाना है जिनका सेकंड फेज में आएगा, एटीन से ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर। ठीक है, तो ये सेकंड फेज के बाद आपका प्रोसेस खत्म हो जाएगा, है ना, क्योंकि सेकंड फेज में ही सीटें भर जाती हैं। उसके बाद भी अगर ऐसा लगता है कि नहीं हो पा रहा है तो फिर थर्ड फेज भी हो सकता है, लेकिन थर्ड फेज में आमतौर से होता ऐसा है कि भाई डायरेक्टली मतलब स्टूडेंट से कांटेक्ट करके और फिर उनको क्या किया जाता है, उनकी एक लिस्ट जारी कर दी जाती है कि भाई ये ये स्टूडेंट हैं और ये इस डेट तक अपना एडमिशन करा लें। तो वो तो थर्ड फेज की जब बात है जबकि सीटें बच जाएं, आमतौर से सेकंड फेज तक ही होता है। ठीक है, वैसे लास्ट ईयर हुआ था, सेकंड फेज के बाद भी थोड़ा सा एक लिस्ट आई थी, तो ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, तो ये तो था स्केड्यूल। अब आपको काउंसलिंग का फॉर्म कैसे फिल करना है, तो देखो सिंपल सा प्रोसेस है। मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से क्लिक करके आप यहाँ आएंगे, our services में क्लिक करेंगे। Our services में क्लिक करके लेफ्ट साइड पर आपको दिख रहा है ऊपर एमपीएड का फर्स्ट फेज काउंसलिंग, नीचे बीपीएड का फर्स्ट फेज काउंसलिंग। ठीक है, और सेकंड फेज का जब आएगा तो कोई नया बॉक्स आपको मेरे ख्याल से इसकी यहाँ नीचे बना हुआ दिख सकता है इसके।
तो जैसे मान लेते हैं कि एमपीएड का ही करना है तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करना है। सबमिट कर देंगे तो ओ टी पी का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर ओ टी पी आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आ जाएगा। वो क्लिक करने के बाद आपका जो भी सेंटर है, मान लेते हैं बीपीएड है तो मान लेते हैं कि फर्स्ट पे ग्वालियर करना है तो ग्वालियर कर दिया, फिर सेकंड पे गुवाहाटी करना है तो गुवाहाटी कर दिया, और फिर आपको फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है वो पहले ही कर देंगे आप लोग, और फिर आपको पेमेंट कर देना है। ठीक है, तो ये तो बीपीएड का हो गया। एमपीएड का क्या होगा, एमपीएड के आपको टेन अलग अलग डिपार्टमेंट लिखे हुए मिलेंगे, छह ग्वालियर के और चार गुवाहाटी के, क्योंकि गुवाहाटी में दो डिपार्टमेंट नहीं है, चार ही डिपार्टमेंट है। वो मैं अपने पिछले वीडियोस में दिखा भी चुका हूँ आपको, तो आप मेरी पिछले साल की भी काउंसलिंग की वीडियो देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको करना क्या है, एमपीएड में टिक करना है कि आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस क्या है, सेकंड क्या है, थर्ड क्या है। आपके टिक करने के हिसाब से फिर वो लिस्ट आ जाएगी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग, डिपार्टमेंट कौन सा और सेंटर कौन सा। तो उसके बाद आप लोग क्या कर देंगे, फोटो सिग्नेचर आपने पहले ही कर दिए होंगे, उसके बाद आप लोग उसको सबमिट कर देंगे, फीस का पेमेंट कर देंगे। तो ये सिंपल सा प्रोसेस होने वाला है। कोई भी दिक्कत आ रही है आपको फॉर्म फिल करने में तो मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगा देने की। ठीक है, और यहाँ भी कमेंट्स कर सकते हैं आप लोग, मैं आपका रिप्लाई दे दूंगा कोई भी दिक्कत आती है काउंसलिंग रिलेटेड।